सब्सक्राइब नाम पिंटो शिंग्यादो है और आप देखना शुरू कर चुके हैं नियूज लाए दोस्तों प्यार की खातिर पाकिस्तान से भारताई सीमा हैदर ने बुद्वार को पती सचीन मेडा के लिए अपना पहला करवा चौध का बरत रखा है सीमा हैदर ने एक वीडियो के जरिये सोचल मेडिया पर यह जानकारी लोगों को दी है उन्होंने बताया है कि वकील एपी सिंग को वो अपना भाई मानती है और उनकी माने करवा चौध का सामान दिलनी से भेजा है इसे के साथ सीमा ने वो सारा सामान भी दिखाया जो माईके से उसके लिए हाया हुआ है पता दे कि करवा चौध का तिभार पुरदेश में मना जा रहा है देश भर की महिलाओं के साथ सीमा ने भी करवा चौध का बरत रखा है दरसल महिलाएं अपने पती की लंबी आयू के लिए करवा चौत का बरत रखती है सीमा ने खुशी जाहिर करते वे कहा है कि भारत बहुत अच्छा देश है जो अन्य देशे के लोगों को अपना बना कर काफी शम्मान देता है मिटे रिपोर्ट्स की मताबिक सीमा ने कहा कि वो इससे पहले भी दो बार करवा चौत का बरत रख चुकी है लेकिन भारत में यह उसका पहला करवा चौत है जब पाकिस्तान में उसने सचीन के लिए करवा चौत का बरत रखा था सचीन इस बार उसके साथ है इसलिए वो बहुत जादा करवाचोंत को लेकर उत्साइथ है छे महीने पहले भारत आई थी सीमा बता दे कि करीब छे महीने पहले मई महीने में सीमा हैदर अपने चार बज्चों के साथ पाकिस्तान से निपाल के रास्ते अवैद रूप से भारत आई थी प्रेमी सचीन मीरा के साथ रब्बू पूरा में रहने लगी 2020 में PUBG गेम खिलने के दौरान सीमा की सचीन से मुलकात हुई और दोनों में प्यार हो गया फिर वो सचीन के पास अपने पहले पती को छोड़ चार बच्चों को लेकर पाकिस्तान से भारत आ गई सीमा के भारत आने के जानकारी भारती एजन्सियों और अस्थानिये पूलिस को लगी तो पूलिस ने सीमा हैदर और सचीन को गिरफतार कर लिया हलाकि तीन दिन बाद उनको जमानत मिल गई इसके बाद से हैं सीमा उनके चारो बच्चे रभुपूरा में सचीन के घर पर रहे हैं सीमा हैदर ने सचीन के घर पर रहते हुए सनातनी हिंदू धर्म अपना लिया है तभी हिंदू तिभारों को विधांच से मनाती हैं इससे पहले सीमा ने तीज का भी तेवार धूम धाम से मनाया था बागे सीमा हैदर आज जिस तरीके से करवाच चोथ मना रही है इनों तस्वीरों को लेकर आप अपनी राय दीजिए धन्यबाद